हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार। jyotish gyan में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आइए आज हम बात करते हैं शनि देव के राशि परिवर्तन की। हमारे बहुत सारे दर्शकों को इस वीडियो का इंतज़ार था और ऐसे दर्शकों को भी रहता है जो दर्शक कहीं ना कहीं कुछ बातें अन्यंत्र सुन करके डर जाते हैं। शनि का राशि परिवर्तन बहुत मूल्यवान है और शनि के राशि परिवर्तन पर हम कुछ विशेष उपाय भी आपको आज इस वीडियो में बताएंगे। 24 january को शनिदेव का राशि परिवर्तन है। शनिदेव ढाई वर्ष के लिए अपने घर में, अपनी राशि में, मकर राशि में 24 january को आ रहे हैं। बहुत लोग ये वीडियो हमारा शायद 24 january के बाद भी सुने, तो उसमें जो दान पुण्य की बातें हैं और इस प्रकार की जो चीज़ें हैं वो आप करने का प्रयास ज़रूर करें, क्योंकि शनि का ये राशि परिवर्तन एक दिन के लिए नहीं है, ढाई वर्ष के लिए है। शनिदेव 24 january उस दिन एक चीज़ और ध्यान रखें, मौनी अमावस्या भी है। मौनी अमावस्या का महत्व में अपने आप में एक बहुत बड़ा महत्व होता है, हालांकि दिन शुक्रवार का है। और नक्षत्र भी आपको बता देते हैं, पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र के द्वितीय चरण में शनिदेव राशि परिवर्तन कर रहे हैं। और एक चीज़ और बहुत बड़ी जानने लायक है कि शनि देव जो मकर राशि में आ रहे हैं, उसी मकर राशि में सूर्य भी हैं। पिता और पुत्र का एक राशि में होना क्या बातें बताता है। शनि भी उसी राशि में है, सूर्य भी उसी राशि में है और बुध भी उसी राशि में है। हालांकि शेयर मार्केट के लिए बड़ी उठक पटक इस योग से देखी जा सकती है और बहुत सारी चीज़ों में तेजी मंदी इस प्रकार की चीज़ों से, इस प्रकार के योग से देखी जा सकती है। 30 वर्षों की पूरी साइकिलिंग शनिदेव करते हैं और 30 वर्षों में एक राशि पर ढाई ढाई वर्ष रहते हैं, तो ये पूरे 30 वर्ष हो जाते हैं। और एक व्यक्ति के जीवन में करीब करीब, बाकी तो देखो ईश्वर की इच्छा है, करीब करीब 3 बार साढ़े सती से शनिदेव एक व्यक्ति को गुजारते हैं, करीब करीब। तो ये बहुत बड़ी बात है, जिसको 3 साढ़े सती जिसके व्यक्ति के जीवन में जिसे प्राप्त होती हैं, तो वो ज़रूरी नहीं कि वो तीनों साढ़े सती उस व्यक्ति के लिए अशुभ होती हैं, शुभ भी होती है। तो ये राशि परिवर्तन आप यूं मान के चलें सभी के लिए अशुभ नहीं है और सभी के लिए शुभ भी नहीं है। तो मैं तो आपसे यही कहूँगा कि शुभ हो या अशुभ हो, हमें शनिदेव को प्रसन्न करने के लिए क्या विशेष उपाय करने हैं। मेन बात आप इस चीज़ को ध्यान में रखें। शनिदेव का नाम आते ही लोग घबरा जाते हैं, लोग डर जाते हैं, लोगों को ये लगने लगता है कि न जाने अब क्या हो जाएगा। मैं अपने सभी दर्शकों से कहता हूँ कि वो शनि जिन्होंने तप तितिक्षा में, तपस्या में अपने शरीर को बिल्कुल मिटा डाला हो, कर्कश काय जिनका शरीर हो गया हो, काली देह जिनकी पड़ गई हो, ऐसे शनि, न्याय के देव शनि। और आपको शायद ये भली बात से मालूम होगा कि जिस प्रकार से रावण ने अनन्य तपस्या की भगवान शिव की, उसी प्रकार से शनिदेव ने भी बहुत भारी तपस्या भगवान शिव की की है और भगवान शिव से ही शनिदेव को आशीर्वाद प्राप्त हुआ। क्या? दंड नायक, कि आज से मैं तुमसे प्रसन्न हूँ और तुम्हें दंड नायक की उपाधि दी जाती है। नवग्रहों में शनि को स्थान प्राप्त हुआ। अब दंड नायक की स्थिति क्या है? जो व्यक्ति चोरी चकारी करते हैं, न्यायालय में झूठ बोलते हैं, झूठी गवाही देते हैं, उल्टे सीधे कर्म करते हैं, बुरे कर्म करते हैं, तो हर बुरे कर्म पर और शुभ कर्म पर शनि की पैनी निगाह रहती है। शनि न्याय के देव हैं, इसलिए जो व्यक्ति जैसा कर्म करता है उसे उसी प्रकार का दंड शनिदेव देते हैं। आई बात समझ में? भगवान शिव का आशीर्वाद है तो सभी को शनिदेव दंड नहीं दे सकते, ये भी आपको बता दें, क्योंकि वो न्याय प्रिय हैं। तो जैसा जो कर्म करता है उसे वो वैसा ही सजा देते हैं, वैसा ही उसको दंड देते हैं। और एक चीज़ और है जो शास्त्रों में कहा गया है, आपकी जन्म पत्रिका में शनि जब उच्च के होते हैं तो निश्चित जान लीजिएगा कि पूर्व जन्म के कर्म आपके अच्छे हैं और इस जीवन में शनिदेव आपको बहुत कुछ देंगे। शनिदेव नीच के जिस जातक की जन्म पत्रिका में आते हैं तो कहीं ना कहीं अशुभ कर्म लेकर के वो जातक धरा पर उत्पन्न होता है। लेकिन यदि वो इस धरा पर उत्पन्न होने के बाद शुभ कर्म करता चला जाए तो किसी प्रकार का कोई डर और भय नहीं होता। तो मेरे दर्शकों, किस राशि का होगा बुरा हाल और किस राशि को करेंगे मालामाल, मुझे ये उक्ति समझ में नहीं आती। जब शनि न्यायप्रिय हैं, जब शनि दंड नायक हैं, तो वो ऐसा हो ही नहीं सकता कि किसी को दंड दें और किसी को शुभता दें। वो न्याय ही करेंगे, जैसा जिसका कर्म उसके साथ वैसा ही वो न्याय करेंगे। इसीलिए अच्छे कर्म करते रहिए, शुभ चिंतन करते रहिए, प्रभु की आराधना करते रहिए, किसी प्रकार का कोई भय मन में ना रखिए। 24 तारीख को होने वाला ये परिवर्तन बहुत ही आपको कुछ दे करके जाने वाला है। अब जन्म पत्रिका में 12 भाव होते, बारह भावों में आपके शनि की स्थिति कहाँ पर है? जरूरी नहीं सभी के केंद्र में मकर राशि विद्यमान हो, किसी के पंचम में हो सकती है, किसी के किसी का मकर लगन हो सकता है, किसी के कहीं पर हो सकती है। तो सभी की स्थिति स्थिति अपने अपने हिसाब से अलग है और सभी के कर्म अपने अपने हिसाब से अलग हैं, सभी का जन्म स्थान अपने अपने हिसाब से अलग है, किसी का सुबह का है, किसी का रात का है, किसी का दिन का है। तो आप बहुत ज़्यादा मेरे साधकों, मेरे दर्शकों, आप बहुत ज़्यादा चिंता ना किया करें। शनि कोई मामूली देव नहीं है, सूर्य के पुत्र हैं, छाया उनकी माँ है और धर्म, कर्म, न्याय, अन्याय में एक बहुत बड़ी बात हो जाएगी, संक्षिप्त में बता रहा हूँ। इन्होंने अपने पिता को भी रुष्ट कर दिया और स्थिति ये रही कि आज तक भी शनि के पिता सूर्य उनसे रुष्ट है। अब भाई कई बार पिता पुत्र में भी ठनक जाती है किसी बात को लेकर के, पिता जिस चीज़ को कह रहे होते हैं जरूरी नहीं कई बार वो चीज़ सत्य ही हो, पुत्र भी कई बार सही बात कर देता है, है ना। बात समझिए आप, है ना, बहुत ज़्यादा एकदम विपरीत ना हमारे शब्दों को ले जाया करें। तो कई बार ऐसा भी हो जाता है कि पिता भी कई बार कुछ चीज़ जो समझ नहीं पा रहे होते हैं तो पुत्र कह देता है और समझदार पिता ये कह देते हाँ बेटा ये बात तो तुम सही कह रहे हो। तो आज तक भी दोनों का मतभेद है। और कमाल की बात देखिए कि संवत 2076 जो ये चल रहा है, जो ये संवत चल रहा है, हर बार जब हमारा संवत चेंज होता है नवरात्रों में आकर के, तो उस संवत के, उस पूरे वर्ष के एक राजा होते हैं, एक मंत्री होते हैं। तो इस बार इत्तेफाक देखो कि शनि जो हैं इस संवत के राजा हैं और सूर्य इस संवत के मंत्री हैं। तो शनि और सूर्य, मंत्री और राजा, दोनों ही मकर राशि में विद्यमान हो जाएंगे, है ना। कि शनि सूर्य तो बदल चुके हैं, लेकिन शनि जो हैं वो 24 तारीख को यहाँ आ जाएंगे। अब कैसा ये संयोग है कि राजा और मंत्री एक भाव में, पिता और पुत्र एक भाव में, है ना, मित्र और शत्रु एक भाव में। तो ऐसी स्थिति में अहिफेन उत्पन्न हो जाता है, ऐसी स्थिति में विषमता उत्पन्न हो जाती है। लेकिन जो अच्छे साधक हैं, अच्छे कर्म करने करने वाले हमारे दर्शक हैं, उन्हें किसी प्रकार के भय की आवश्यकता नहीं है, आपको शुभता ही प्राप्त होगी। दूसरी बात, शनिदेव सूर्य के पुत्र के साथ साथ छाया इनकी माता है और एक विशेषता और है, ये पांच भाई बहन हैं। शनि जो हैं, इनके जो अनुज हैं वो कौन है? यमराज। अब यमराज का नाम लेते भी डर लगता है कि भाई कौन बुलाता अपने घर में यमराज को। तो यमराज के जो भाई हों, काल के जो भाई हों, और जिनकी तीन बहनें हैं, जिसमें एक बहन जैसे भद्रा भी हैं, एक बहन इनकी यमुना जी भी हैं, तो तीन बहनों के ये भाई हैं।
ऐसी फैमिली के जो पुत्र हैं वो आपका नुकसान नहीं कर सकते। सूर्यदेव पूरे विश्व को चमत्कृत कर देते हैं, निशा का अंधेरा छांट देते हैं और प्रकाश में उस पूरी संसार को पुलकित कर देते हैं। ऐसे पिता के पुत्र हैं, तो आप डरते क्यों हो? और इनकी अपनी राशि जो होती है शनि की अपनी राशि जिसपे उच्च राशि के होते हैं, इनकी अपनी दो राशियां हैं, मकर और कुंभ राशि की ये स्वामी हैं। आठवें और बारहवें भाव के ये कारक भी हैं और साथ ही तुला राशि पर ये उच्च के हो जाते हैं और मेष राशि पर ये नीच के हो जाते हैं। लेकिन कई बार हमने देखा है कि नीच राशि पर आकर भी इनका शुभ बहुत बढ़िया होता है, इनका फल बहुत बढ़िया होता है, इनकी शुभता बहुत बढ़िया होती है, आनंदित करने वाली होती है। कुछ इनके नाम भी हैं, अलग-अलग नामों से इन्हें लोग बाग जानते भी हैं, जैसे शनिश्चर, शनि धीरे चल चलने वाला, बहुत मंद गति से चलने वाले ये ग्रह माने गए हैं। और व्यक्ति के जब शनि बहुत मलिन होते हैं तो ये बहुत ही एक व्यक्ति के अंदर आलस्य, प्रमाद, सुस्ती, उन्मादी सपन एक व्यक्ति के अंदर आ जाता है। और शनि जब प्रबल होते हैं तो तांत्रिक साधनाओं में, मांत्रिक साधनाओं में नाना प्रकार की सिद्धियों को ये आशीर्वाद देने वाले देव हैं, क्योंकि स्वयं बहुत बड़े तपस्वी भी हैं। न्यूमरोलॉजी की बात करें, अंक ज्योतिष में आठ नंबर के ऊपर इनका आधिपत्य रहता है, एट्थ नंबर के ऊपर। और यदि पामिस्ट्री विज्ञान की बात करूं, पामिस्ट्री जगत में ये आपकी मिडल फिंगर है, मध्यमा उंगली, मध्यमा उंगली के नीचे ये शनि पर्वत होता है। तो चाहे पामिस्ट्री हो, चाहे अंक ज्योतिष हो, चाहे astrology हो, कुंडली का विज्ञान हो, हर जगह इनका अपना पूर्ण तरीके से आधिपत्य है। इसीलिए शनिदेव की साधना, शनिदेव की आराधना जो व्यक्ति करता रहता है, चाहे शनि साढ़े सती में आए, चाहे शनि ढैया में आए, चाहे शनि आपकी जन्म पत्रिका में नीच राशि के हों, आपको शुभ फल ही प्राप्त कराएंगे ही कराएंगे। शनिदेव के कुछ नाम मंद, शनिश्चर, सूर्यज, अर्कपुत्र, नील, भास्करी, असित, छाया आत्मज आदि नामों से भी इनको जाना जाता है। जन्म पत्रिका के आठवें, दसवें और बारहवें भाव के कारक भी होते हैं। शनिदेव प्रसन्न होने पर रंक को राजा बना देते हैं और जिस वक्त में राजा भी अगर बुरे कर्म की तरफ चलता है तो उसको रंक बनने में भी ये देर नहीं लगाते हैं। हम रावण की बात करें, रावण को छह शास्त्र अट्ठारह पुराणों का ज्ञाता हम कहते हैं और जिस रावण ने शनिदेव को अपने कारागार में उल्टा लटका लिया हो, उस रावण की भी दुर्दशा का कारण शनि बने।
पांडवों का वनवास, राजा हरिश्चंद्र की बात आप सबने जानी है। तो मेरे दर्शकों, शनिदेव की उपासना साधना हम सबको बहुत अच्छे से इस बार करनी है। और जो मेरा ये वीडियो यदि बाद में भी देखते हैं, क्योंकि शनि ढाई वर्ष के लिए हैं, तो वो साधना उपासना से पीछे ना हटें। 24 तारीख दिन शुक्रवार 24 january, और साथ में शनिदेव का राशि परिवर्तन करके धनु राशि से मकर राशि में आना और वहीं पर सूर्य का पहले से ही विद्यमान होना और बुध का विद्यमान होना, तो ऐसी स्थिति में आप विशेष प्रकार का लाभ कैसे लें, क्या विशेष उपाय करें, आइए हम उपायों की आपसे बात कर लेते हैं। उस दिन काली छतरी, काला कंबल, काला मफरल, काली टोपी गरीबों में बांटें। जहाँ पर भी ऐसे निर्धन लोग रहते हैं ज़रूर बांटिएगा। शनि मंदिर में जाएं, शाम के समय सात बत्तियों वाला सरसों के तेल का दीप जलाएं और शनि देव के चरणों पर थोड़ा सरसों का तेल लगाएं और काले तिल उस पर छोड़ दें। एक या तीन मुट्ठी काला उड़द, साबुत उड़द जो होता है, साथ में ले जाएं। और यदि संभव हो तो काली जो गुलाब जामुन होती है ना, उसके सात पीस छोटे-छोटे या बड़े वाले साथ लेकर के जाएं, या काला चना उबला हुआ साथ लेकर के जाएं, शमी के पत्ते साथ लेकर के जाएं। अब आप वहाँ पहुँच जाएं, शनिदेव को प्रणाम करें और प्रणाम करने के बाद जो, जो सरसों के तेल का सात बत्तियों का दीपक है, जो आप साबुत उड़द लेके गए हैं, वो शनिदेव की प्रतिमा के सामने रखें, ढेरी सी बना दें और उसके ऊपर वो दीपक रखें और सातों बत्तियां जला दें। थोड़ा सरसों का तेल शनिदेव के चरणों पर लगाएं और शमी के जो पत्ते हैं वो शनिदेव को अर्पण करें और शनिदेव के ही चरणों में बैठ कर के पद्म पुराण में लिखा गया shani stotra जो राजा दशरथ ने पढ़ा था उसको सात बार पढ़ें। बहुत ही अच्छा उससे आपको लाभ मिलेगा। शनिदेव के नाना भांति के मंत्र हैं, शनिदेव के अष्टोत्तर नाम हैं, 108 नाम हैं, वो वहाँ पढ़ें। यदि ऐसा मंदिर हो जहाँ आपको लगता है यहाँ भीड़ है, बहुत सारे लोग आ जा रहे हैं, तो आप तेल का दीप जला दीजिएगा, शनि के पत्र, शमी के पत्र चढ़ा दीजिएगा और एक तरफ मंदिर में कहीं भी आजू बाजू बैठ करके शनिदेव का ध्यान करके वो स्तोत्र सात बार पढ़ लें। और शनिदेव का जो मंत्र होता है ओम शम शनिश्चराय नमः या ओम प्रांग प्रींग प्रोंग शह शनिश्चराय नमः, वैसे सबसे बढ़िया है ओम शम शनिश्चराय नमः। इस मंत्र की सात माला रुद्राक्ष की माला से करें, बहुत ही अच्छा आपको लाभ मिलेगा, आपकी किसी भी प्रकार से कोई हानि नुकसान नहीं होगा, ध्यान रखें।
ये कर्म 24 तारीख की शाम को करना है और यदि 24 तारीख के बाद ये वीडियो देख रहे हैं तो शनिवार के दिन, अगले दिन शनिवार है, अगले दिन कर सकते हैं या उससे अगले शनिवार कर सकते हैं, या मंगलवार और रविवार दो दिन ना करें, बाकी किसी भी दिन में जाके ये साधना हम लोग कर सकते हैं। कम से कम प्रयास करें, जो शनिदेव का स्तोत्र है 41 दिन शाम के समय शनिदेव का जो पद्म पुराण के जो पुराने पद्म पुराण आते थे उसके पेज नंबर 636 पर ये पद्म पुराण में स्तोत्र है शनिदेव का, जो राजा दशरथ ने उनकी स्तुति की थी, उस स्तोत्र को आप रोज शाम के समय एक बार पढ़ लें। यदि 41 दिन पढ़ लेते हैं मेरे दर्शकों, आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। और आज मैं आपके लिए कार्य और करने वाला हूँ, यही स्तोत्र मैं हिंदी में आपके लिए पढ़ने वाला हूँ। आप उसको रिकॉर्ड भी कर सकते हैं और उसको हिंदी में केवल रोज उसको सुन भी सकते हैं। वृत्तांत इस प्रकार से है। पद्म पुराण में एक कथा आती है। राज जोशियों ने राजा दशरथ से एक बात बताई। क्या बताया कि जब शनि कर्तिका नक्षत्र के अंत में थे और रोहिणी नक्षत्र को भेद कर जाने वाले थे, तब उन्होंने ये कहा कि ऐसी घटना घटने वाली है और ये स्थिति पृथ्वी पर देवताओं और दानवों के लिए अच्छी स्थिति वाली नहीं है। अब राजा हैं, राजा तो कैसी भी जब कोई घटना होती है उससे चिंता आतुर हो ही जाते हैं जो उनकी जनता के लिए हक में ना हो। हर राजा ये चाहता है कि मेरी जनता सकुशल रहे, अच्छे से रहे, देव भी अच्छे से रहें, दानव भी अच्छे से रहें। अब शनिदेव तो शनिदेव है। अब राजा ने बहुत साहस जुटा करके, राजा दशरथ ने बहुत साहस जुटा करके और सूर्य से सवा लक्ष योजन ऊपर नक्षत्र मंडल में वो शनि के पास उपस्थित होते हैं, शनिदेव के पास। और शनिदेव, जब शनिदेव ने देखा कि भाई राजा दशरथ सामने हैं और अस्त्र शस्त्रों से सज्जित हैं, ये क्या चाहते हैं, तो शनिदेव बहुत प्रसन्न हुए, बोले यहाँ तक हर व्यक्ति के लिए पहुँच पाना संभव ही नहीं है कि हे राजन, मैं आपके अदम्य साहस और पौरुष को देख करके मैं आपसे बहुत प्रसन्न हूँ, आप वर मांगिए। तब राजा दशरथ ने वर मांगा कि हे हे शनिदेव, ये जो आप परिवर्तन करने वाले हैं, इस प्रकार की जो स्थिति उत्पन्न होने वाली है, आप उस स्थिति में ये परिवर्तन किसी भी तरीके से न करें। अर्थात कहने का भाव, जिसे शकट भेद के नाम से भी जाना जाता कि ये शकट भेद की स्थिति उत्पन्न ना हो, पृथ्वी पर किसी भी प्रकार से 12 वर्षों के लिए कोई भी ऐसी समस्याएं उत्पन्न ना हो। बस मैं तो आपसे यही वर, वर चाहता हूँ। उस वक्त शनिदेव ने राजा दशरथ को वर दिया कि आप चिंता ना करें, मैं आपके पौरुष से और आपके साहस से अति प्रसन्न हूँ और ये शुभ कारक जो आपसे मुझसे आप वर मांग रहे हैं, मैं इस वर को आपको देता हूँ। तथास्तु उन्होंने बोला। और उसी वक्त राजा दशरथ ने एक बहुत ही अच्छी स्तुति पढ़ी और वो स्तुति संस्कृत में भी है पद्म पुराण में और हिंदी में भी है। तो आइए मेरे दर्शकों, यहाँ आज हम जैसे आपसे हम ध्यान साधना भी कराते हैं, शनिदेव का आप लोग ध्यान करें और इस स्तुति का हिंदी में आप आप इसको सुनें और ये स्तुति आप रिकॉर्ड भी कर सकते हैं और यही स्तुति आप इकतालीस दिन प्रतिदिन पढ़ भी सकते हैं। आइए ध्यान करते हैं भगवान शनिदेव का और सुनते हैं वह दिव्य स्तुति। दशरथ जी ने इस प्रकार से स्तुति की, कहा, जिन शनिदेव का शरीर वर्ण कृष्ण नील तथा भगवान शंकर के समान है, उन शनिदेव को मैं नमस्कार करता हूँ। जो जगत के लिए कालाग्नि एवं कृतांत रूप हैं, उन शनिश्चर को बारंबार नमस्कार है। जिनका शरीर कंकाल है तथा जिनकी दाढ़ी मूछ और जटा बढ़ी हुई हैं, उन शनिदेव को प्रणाम है। जिनके बड़े बड़े नेत्र, पीठ में सटा हुआ पेट और भयानक आकार है, उन शनिश्चर देव को नमस्कार है। जिनके शरीर का ढांचा फैला हुआ है, जिनके रोएं बहुत मोटे हैं, जो लंबे चौड़े किंतु सूखे शरीर वाले हैं तथा जिनकी दाढ़ें काल रूप हैं, उन शनिदेव को बारंबार प्रणाम है। शनि, आपके नेत्र खोखले के समान गहरे हैं, आपकी ओर देखना कठिन है, आप घोर, रौद्र, भीषण और विकराल हैं, आपको नमस्कार है। बलिमुख, आप सब कुछ भक्षण करने वाले हैं, आपको नमस्कार है। सूर्य नंदन, भास्कर पुत्र, अभय देने वाले देवता, आपको प्रणाम है। नीचे की ओर दृष्टि रखने वाले शनिदेव, आपको नमस्कार है। संवर्तक, आपको प्रणाम है। मंद गति से चलने वाले शनिश्चर, आपका प्रतीक तलवार के समान है, आपको पुनः पुनः प्रणाम है। आपने तपस्या से अपने देह को दग्ध कर दिया है। आप सदा योगाभ्यास में तत्पर, भूख से आतुर और अतृप्त रहते हैं। आपको सदा सर्वदा नमस्कार है। ज्ञान नेत्र आपको प्रणाम है। कश्यप नंदन सूर्य के पुत्र शनिदेव आपको नमस्कार है। आप संतुष्ट होने पर राज्य दे देते हैं और रुष्ट होने पर उसे तत्क्षण हर लेते हैं। देवता, असुर, मनुष्य, सिद्ध, विद्याधर और नाग, ये सब आपकी दृष्टि पड़ने पर समूल नष्ट हो जाते हैं। देव, मुझ पर प्रसन्न होइए, मैं वर पाने के योग्य हूँ और आपकी शरण में आया हूँ।
ऐसी दिव्य स्तुति शनिदेव ने जब अपनी सुनी, बहुत ही प्रसन्न हुए और बहुत ही उनको उन्होंने आशीर्वाद दिया। राजा दशरथ ने कहा कि हे प्रभु, आप सदा जो भी आपकी भक्ति करे, कुछ करे, आप सबसे प्रसन्न रहिए। अब शनिदेव न्याय के देव हैं। उन्होंने कहा भाई ऐसा होना तो संभव नहीं है, सभी के अपने अपने कर्म होते हैं, लेकिन जो ये स्तुति भक्ति भाव से और अच्छे कर्म करते हुए सदैव पढ़ेगा, मैं सदैव उससे प्रसन्न रहूँगा। मेरी साढ़े सती का प्रकोप, मेरी ढैया का प्रकोप, मेरी कुदृष्टि का प्रकोप, कुंडली में ग्रह गोचर का प्रकोप और मेरी नीच अस्त गति का प्रकोप उसके ऊपर नहीं आएगा। तो मेरे दर्शकों, ये स्तुति हमने भी आपको सुनाई। इस स्तुति को आप ज्यों का त्यों भी पढ़ सकते हैं और नहीं तो पद्म पुराण से इसको ले सकते हैं और shani stotra आप हमारे इंद्राक्षी धाम पर जाकर भी सर्च कर सकते हैं। और दर्शकों, इसी के साथ साथ कुछ दान, जैसे मैंने बताया कि शनिदेव के निमित्त ये राशि परिवर्तन कहीं भी किसी के लिए अशुभ ना हो, जैसे काली छतरी, सात काली छतरी कहीं पर भी अलग-अलग लोगों को बांटें, चाहे छतरी छोटी हो या बड़ी हो, या सात काली टोपी, काले मफरल, या सात काले कंबल, 700 ग्राम काला उड़द, 700 ग्राम चाय की पत्ती, कोई भी चीज़ आप कहीं पर भी बांटिएगा। और इसी के साथ साथ जो लोग हनुमान जी के भक्त हैं वो हनुमान जी की भक्ति, हनुमान जी की उपासना अवश्य करते रहें, तो किसी भी प्रकार से मेरे दर्शकों आपको डर की आवश्यकता नहीं है। सात शनिवार लगातार शनि मंदिर जाना, शमी के पत्र चढ़ाना, सात बत्तियों वाला सरसों के तेल का दीपक जलाना, और यही स्तुति जो आज हमने पढ़ी है, इस स्तुति को शनि देव की प्रतिमा के सामने पढ़ लेना या अपने घर में बैठ करके पढ़ लेना। मेरे दर्शकों, शनि देव आपसे सदैव सदैव के लिए प्रसन्न हो जाएंगे। और ये जो एक डर वाली स्थिति व्याप्त की जा रही थी कि इस राशि को मालामाल करेंगे, ऐसे कंगाल होगा, किसी तरह से ना डरें। चलते चलते यही कहूँगा कि शनिदेव न्याय के देव हैं, दंड नायक हैं, भगवान शिव के अनन्य भक्त हैं। इसलिए जो बुरे कर्म करते हैं, अच्छे कर्म नहीं करते हैं, अच्छे रास्ते पर नहीं रहते हैं, वहीं शनि की दृष्टि आपके लिए घातक है। अन्यथा शनिदेव आपके मित्र भी हैं, शनिदेव पिता तुल्य भी हैं और शनिदेव हम सबके देव भी हैं। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय शनिदेव।
जिंदगी के इस प्रवाह में तमाम लोग डिप्रेशन के इस हालात से गुजर रहे हैं। सफलता असफलता अपनी जगह की बात है, लेकिन पता नहीं किन कितने सारे लोगों को इन्होंने डिप्रेशन से उबारा है, नया मोटिवेशन दिया है काम का। इनका जो एक अनुभव था कि एक मेरी बातें इनसे लगातार कभी-कभार हो जाया करती हैं। एक दिन मेरी बात हो रही थी, अचानक इन्होंने प्रश्न किया कि क्या आपके यहाँ कौवे आ रहे हैं? मैं बहुत तेज चौंका।
करीब चार पाँच दिनों से कौओं का झुंड मेरे घर पे मंडरा रहा था, तो मैं यही सोचने परेशान था ये शुभ है अशुभ है क्या चीज़ है। तो मैं इनसे मैंने प्रश्न किया कि क्या मैंने आपको बताया कि मेरे घर में कौवे आ रहे हैं? कहने नहीं, मुझको दिखाई पड़ रहा है। तो कुछ तो अलौकिक है इनमें। दूसरा क्या है जो इनका उद्देश्य है, जब महाकुंभ में आए थे मेरी इनसे वार्ता हुई तो मैंने इनका उद्देश्य जानना चाहा कि किस उद्देश्य के लिए आप काम कर रहे हैं। तो जो उद्देश्य उन्होंने मुझको बताया, मैं मन से इनके उद्देश्य के साथ जुड़ गया। इनके साथ तो जुड़ा था ही, अब इनके उद्देश्य के साथ भी हूँ मैं।
प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से समय समय पर देश के विभिन्न हिस्सों में मिल सकते हैं।
गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि अयि गिरिनन्दिनि नन्दितमेदिनि विश्वविनोदिनि नन्दिनुते गिरिवरविन्ध्यशिरोधिनि वासिनि।
अन्य दिनों में शर्मा जी अधिकतर दिल्ली में रहते हैं।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।